जफर इसलाम जी आपका क्या quick thoughts एक दो मिनिट के अंदर अगार opening thoughts बता दीजे इस budget के बारे में धन्यवाद सबसे पहले तो मैं बधाई देना चाहता हूँ दिर्मिला जी को कि उन्हें एक बहुत अच्छा budget पेश किया जो के पूरे देश के हर वर्ग के लोगों के लिए है इसमें चाहे जो भी वर्ग हो अपने आपके लिए कुछ ने कुछ देखता है और वो कैसे हो सकता है अगर आप देखिए तो progressive budget है जब हमें इतना बड़ा mandate मिला और mandate मिला कि हम एक निया देश देखना चाहते है निव इंडिया निव इंडिया में क्या होना चाहिए कि हर एक नागरिक के लिए जो सुविदाएं होनी चाहिए वो सुविदाएं जो जिससे कभी बहुत सारे अपने देश वासी लोग वंचित रहें उन सुविदाओं को महिया कराया जाए हर नागरिकों को जिसने आप देखे इस इस में हमने हर वर्गों का ख्याल रखा है अगर किसी के पास च्छत नहीं तो उनको च्छत दिया जाए घर दिया जाए जिनके पास बिजली घर तक न को सबसे जाएदा अगर इंफरस्ट्रक्चर डेवलप होता है तो उनको सबसे बड़ा फाइदा होता है उसके साथ साथ देखे अभी वो कह रहे थे कि economy में slow down है और एक ऐसे phase में है जाके global slow down के साथ इंडिया में slow down है देकि इंडिया कम से कम इंडिया एक isolation में देखा जा सक सकता है कि यहां पर opportunities है growth momentum है और हो सकता है थोड़ा slow down इसली हुआ थे कि NBFC सेक्टर में थोड़ा सा जो कमी आई थी वो credit flow के वाज़े से उसको भी इस इसमें जो है पूरी तोरह से वो concern को भी address किया है तो budget अगर पूरे perspective से देखे चाहे गरीब आदमी के लिए उसके इंद middle class के लिए है या business community के लिए हाँ थोड़ा सा अगर थोड़ा सा नाराज़गी होगी या नाराज़गी नहीं मैं करता हूं कि शायद उनको खुशी भी होगी जो जो upper income level है उनको थोड़ा tax ज्यादा है थोड़ा उन पर tax लगाया गया लेकिन मुझे लगता है कि ऐसे जो जो 30-40,000 लोग है वो जाहर है वो अपना स्वभाग समझेगे कि उनके contribution से देश के गरीब तपका के लोग जिनको आज तक बहुत सारी चीज़े नहीं मौया कर पाए उन तक हम उस चीज पहुचाने में सरकार क्यामयाब होगी और कहें न कहें उनका contribution उसमें भी रहेगा तो उस समाज के हर लोगों के लिए हमने कुछ ना कुछ किया है